रहा था कि ये हम सब लोगों को जेल में क्यों डालना चाहते हैं हमारा कसूर क्या है चिताओं को जेल में डालते जा रहे हैं इन्होंने मेरे को जेल में डाल दिया मनी सिसोधिया को जेल में डाल दिया सतिंदर जैन को जेल में डाल दिया संजय सिंग को जेल में डाल दिया जितने आप आम आदमी पार्टी के नेताओं को डालोगी जेल में उससे सौ गुना नेताओ इस ये देश पैदा ख़ेगा हुमारे नेताओं को जेल में डालते जा रहे हैं इन्होंने मेरे को जेल में डाल दिया मनीश सिसोधिया को जेल में डाल दिया सतिंदर जैन को जेल में डाल दिया संजय सिंग को जेल में डाल दिया आज मेरे पीए को जेल में डाल दिया अब ये कह रहे हैं रागफ चड़ा भी अभी लंडन से लोटते हैं में कहरें रागव चड़्धा को भी जेल में डालेंगे, थोड़े दिन में कहरें सौरफ भार्दवाज को भी जेल में डालेंगे, आतीशी को भी जेल में डालेंगे, मैं ये सोच रहा था कि हम सब लोगों को जेल में क्यों डालना चाहते हैं, हमारा कसूर क्या है, हमारा कसू कसूर यह है कि हमने दिल्ली के अंदर गरीब बच्चों के लिए अच्छी शिक्षा का इंतजाम किया सरकारी स्कूल शांदार बनाए यह नहीं बना सकते इसलिए यह सरकारी स्कूल दिल्ली के रोकना चाते हैं हमारा कसूर ही है कि हमने दिल्ली के अंदर मोहला क्लिनिक बनाए सरकारी अस्पताल वनाए लोगों के लिए फ्री दवाई का इंतजाम किया अच्छे इलाज का इंतजाम किया यह नहीं कर पा रहे इसलिए दिल्ली के अस्पतालों को और महला क्लीनिक को इलाज को रोकना चाहते हैं हमारा कसूर यह कि पहले दिल्ली में 10-10 घंटे बिजली के पावर कट लगते हैं हमने 24 घंटे बिजली कर दी यह उस बिजली को रोकना चाहते हैं हमारा कसूर यह है कि हमने दिल्ली वालों की बिजली फ्री कर दी यह फ्री बिजली बंद करना चाहते हैं इन लोगों के बस की बात नहीं है फ्री बिजली करना यह हमारा कसूर है मैं प अपने सभी बड़े नेताओं के साथ, MLA's, MPs, सब के साथ 12 बजे BJP Headquarter आ रहा हूं, जिस जिसको आप जेल में डालना चाहते हैं, आप जेल में डाल दो, एक साथ जेल में डाल दो, आपको लगता है कि आप आम आदमी पार्टी के नेताओं को जेल में डाल के आम आदमी पार् पूरे देश के अंदर लोगों के दिल में चला गया है, जितने आप आम आदमी पार्टी के नेताओं को डालोगी जेल में, उससे सौ गुना नेताओं इस ये देश पैदा करेगा, कल 12 बजे मैं अपने सभी नेताओं के साथ BJP Headquarter आ रहा हूं, जिसको आपको जेल में डालन अप्टे चेनमें